OCONNECT में एक यूनिक फीचर ऐड होने वाला था, तो वो फीचर ऐड हो चुका है। अगर आपने चेक कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने चेक नहीं किया तो चेक कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो इस फीचर को हम कैसे यूज कर सकते हैं, इसे समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि इस फीचर को यूज करने की ज़रूरत क्यों पड़ सकती है, कब इसे हम यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई वेबिनार लिंक क्रिएट किया है मीटिंग के लिए और जब मीटिंग को स्टार्ट करने का टाइम हुआ तो अचानक से आप किसी काम में बिजी हो गए, या फिर कोई भी रीज़न हो सकता है कि आप उस मीटिंग को स्टार्ट करने में सक्षम नहीं हैं, आप उस मीटिंग को अटेंड करने में सक्षम नहीं हैं। और अगर आपने उस वेबिनार का लिंक ऑलरेडी शेयर कर दिया है, जिनको इनवाइट करना था उनको आपने सेंड कर दिया है और वो वेबिनार आपका इंपॉर्टेंट है, आप उसको कैंसिल नहीं कर सकते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में आप उस मीटिंग को अपने किसी ऐसे फ्रेंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं जो एज अ होस्ट उस मीटिंग को होस्ट कर सकता है, मतलब मैनेज कर सकता है। तो जैसे ही आप उनको ट्रांसफ़र करेंगे तो ट्रांसफ़र होते ही जिस मीटिंग के होस्ट आप थे उस मीटिंग के होस्ट वो हो जाएंगे और एज अ होस्ट अपने OCONNECT डैशबोर्ड को ओपन करके स्टार्ट पर क्लिक करके एज अ होस्ट उस मीटिंग को स्टार्ट कर सकते हैं एंड एज अ होस्ट उस मीटिंग को मैनेज कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये फीचर हम कब यूज कर सकते हैं, ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम ये समझ लेते हैं कि इस फीचर को हम कैसे यूज कर सकते हैं। इस फीचर को आप OCONNECT मोबाइल ऐप के थ्रू भी यूज कर सकते हैं एंड ब्राउजर के थ्रू भी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये फीचर यूज करना बहुत ही आसान है। इसके लिए सबसे पहले आप अपना वेबिनार लिंक क्रिएट करिए। वेबिनार लिंक कैसे क्रिएट करना है इसके बारे में आप लोग अच्छे से जानते होंगे। इसके लिए अपना OCONNECT डैशबोर्ड ओपन कीजिए। डैशबोर्ड ओपन होते ही वहीं पर आपको यानी कि डैशबोर्ड पर ही क्रिएट वेबिनार का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही वेबिनार लिंक क्रिएट करने का पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर सबसे पहले इवेंट नेम टाइप कीजिए, उसके बाद इवेंट एजेंडा टाइप कीजिए। आप वहां पर कॉन्टैक्ट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आप डेट एंड टाइम को सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद ड्यूरेशन को सिलेक्ट कीजिए, इसके बाद क्रिएट वेबिनार पे क्लिक कर दीजिए, यानी कि क्रिएट इवेंट पर क्लिक कर दीजिए। आपका वेबिनार लिंक क्रिएट हो जाएगा। क्रिएट होते ही आपका वेबिनार का टैब आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर upcoming webinar, past webinar and cancelled webinar का ऑप्शन होगा। तो अपकमिंग वेबिनार में आपने जो वेबिनार लिंक क्रिएट किया है वहां पर कंप्लीट डिटेल आपके सामने आ जाएगा। वहां पर आप देखिएगा, वहां पर आपके इवेंट का नेम शो करेगा। वहां पर क्लिक here का ऑप्शन होगा जिस पर क्लिक करके अपने OCONNECT वेबिनार का लिंक कॉपी कर सकते हैं। स्पीकर लिंक हो गया या फिर अटेंडी लिंक हो गया, उसको आप कॉपी कर सकते हैं। इसके अलावा डेट एंड टाइम वहाँ पर होगा, ड्यूरेशन होगा, ऑर्गेनाइजर नेम होगा, ये सारी डिटेल आपको वहाँ पर दिख जाएगी। लास्ट में स्क्रॉल कीजिएगा, वहाँ पर आपको स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा जिस पर क्लिक करके आप स्टार्ट कर सकते हैं। एंड स्टार्ट के जस्ट बगल में आपको थ्री डॉट दिखाई देगा। जब आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो वहां पर आपके सामने दो तीन ऑप्शन आएंगे। पहला रहेगा एडिट का ऑप्शन। तो एडिट का क्या मतलब होता है कि आपने जो वेबिनार लिंक क्रिएट किया है तो वेबिनार को स्टार्ट करने से पहले अगर आप उसको एडिट करना चाहते हैं, जैसे कि इवेंट नेम या फिर event agenda, date and time, duration, अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो वेबिनार को स्टार्ट करने से पहले आप उस पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपको दिखेगा सेव एज टेम्पलेट, तो उस पर क्लिक करके आप एज अ टेम्पलेट सेव कर सकते हैं। तीसरा रहेगा ट्रांसफर मीटिंग का, चौथा रहेगा कैंसिल। कैंसिल का क्या मतलब होता है कि आपने जो वेबिनार लिंक क्रिएट किया है अगर आप उसको कैंसिल करना चाहते हैं तो कैंसिल पर क्लिक करके उस वेबिनार को आप कैंसिल कर सकते हैं। ट्रांसफ़र मीटिंग का मतलब आपको ऑलरेडी मैं समझा चुका हूं। तो मीटिंग को ट्रांसफ़र करने के लिए, यानी कि अगर आप किसी अपने फ्रेंड को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो एक पॉइंट मैं आपको पहले ही बता दूं कि वेबिनार को स्टार्ट करने से पहले ही आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपने वेबिनार को स्टार्ट कर दिया है, स्टार्ट करने के बाद अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि वेबिनार को स्टार्ट करने से पहले ही आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी भी अदर फ्रेंड को। तो ट्रांसफ़र करने के लिए सिंपली आपको ट्रांसफ़र मीटिंग पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक पेज आपके सामने ओपन होगा, वहां पर ओमेल एड्रेस पूछेगा जिसको ट्रांसफ़र करना है, तो उनका ओमेल एड्रेस नोट कर लीजिए, मतलब उनसे ले लीजिए। लेने के बाद आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए, इंटर कर दीजिए। इंटर करने के बाद ट्रांसफ़र पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही जिसके ओमेल को आप यहाँ पर इंटर करेंगे उनके ओमेल पर वो मीटिंग ट्रांसफ़र हो जाएगी फ्रेंड्स। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताना चाहता हूं कि आप उनको ही मीटिंग ट्रांसफ़र कर सकते हैं जो OCONNECT के सब्सक्राइबर हैं। मतलब ट्रांसफ़र मीटिंग फीचर को आप पेड यूज़र के बीच ही यूज कर सकते हैं। अगर किसी के पास ट्रायल वर्जन का फीचर है तो आप उनको मीटिंग ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, केवल आप पेड यूज़र को ही मीटिंग ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। तो ट्रांसफ़र करते ही जिसको आप ट्रांसफ़र करेंगे तो जब वो अपना OCONNECT डैशबोर्ड ओपन करेंगे, डैशबोर्ड ओपन होने के बाद लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर एक एरो होगा, एरो पर क्लिक करेंगे, वेबिनार का ऑप्शन आएगा, वेबिनार पे वो क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही वेबिनार का टैब उनके सामने ओपन हो जाएगा। वहाँ पर अपकमिंग वेबिनार का ऑप्शन होता है, वहाँ पर उनको कंप्लीट डिटेल दिखाई देगा। जिस प्रकार से आपके वेबिनार टैब में दिखाई देता था उसी प्रकार से उनके वेबिनार टैब में दिखाई देगा। मतलब पूरी मीटिंग उनके ओमेल पर ट्रांसफर हो जाएगी। ट्रांसफर होने के बाद जब मीटिंग को स्टार्ट करने के लिए अपने OCONNECT डैशबोर्ड को ओपन करके वेबिनार टैब में जाएंगे तो वहां पर उनको कंप्लीट इंफॉर्मेशन दिख जाएगी, जैसे कि इवेंट का नेम हो गया या फिर क्लिक here का ऑप्शन दिख जाएगा जिस पर क्लिक करके स्पीकर लिंक, अटेंडी लिंक को कॉपी कर सकते हैं, राइट, डेट एंड टाइम वहाँ पर दिख जाएगा, ड्यूरेशन दिख जाएगा, ऑर्गेनाइजर नेम वहाँ पर दिख जाएगा। ऑर्गेनाइजर नेम में उनका नेम दिखाई देगा क्योंकि उनके ओ मेल पर ट्रांसफर हो चुका है। इसके अलावा अपकमिंग वेबिनार में उनको हर एक ऑप्शन दिखाई देगा। लास्ट में स्टार्ट का ऑप्शन होगा जिस पर क्लिक करके मीटिंग को स्टार्ट कर सकते हैं एंड एज अ होस्ट उस मीटिंग को मैनेज कर सकते हैं। तो सभी ऑप्शन उनको वहां पर मिल जाएंगे। मतलब जब आप किसी को मीटिंग ट्रांसफर करेंगे तो उनके ओ मेल पर पूरी मीटिंग ट्रांसफर हो जाएगी और आपके ओ मेल से हट जाएगी। मतलब आपके ओ कनेक्ट वेबिनार टैब में अपकमिंग वेबिनार में जो उस मीटिंग का डिटेल शो कर रहा था, यहाँ पर कोई भी डिटेल शो नहीं करेगा। अपकमिंग वेबिनार से वो डिटेल हट जाएगा क्योंकि आपने किसी और को वो मीटिंग ट्रांसफर कर दिया है। तो इस प्रकार से आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं, किसी भी पेड यूजर को आप मीटिंग ट्रांसफर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये फीचर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा एंड ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।